नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। हनुमान चालीसा भारत के बच्चे बच्चे तक को कंठस्थ है। इसकी शक्ति का अनुभव हम सभी ने कभी न कभी किसी न किसी रूप में किया ही है, परंतु समय के साथ हनुमान चालीसा के जो लिखित ग्रंथ हैं, यानी जो हनुमान चालीसा छप कर आई है, उसमें कुछ कुछ अशुद्धियां आ गई हैं। अब हनुमान चालीसा में अशुद्धियां बताने वाला मैं कौन होता हूं? मैं कुछ नहीं। ये अशुद्धियां स्वयं जगतगुरु श्री rambhadracharya ji ने बताई हैं। के बारे में जितना कहा जाए उतना ही कम है। हम सभी को पता है कि इनका कितना अतुलनीय योगदान रहा है श्री राम जन्मभूमि के कोर्ट केस में। वैसे तो इस बारे में सभी को पता है, परंतु फिर भी मैं अपनी वाणी में ऐसे महान संत के बारे में कुछ कह करके स्वयं के लिए कुछ पुण्य कमा लेना चाहता हूं। तो हुआ यूं था कि 2003 में हाई कोर्ट में ये बात निकली कि क्या कोई ऐसा है जो बता सकता है कि श्री राम जन्मभूमि के बारे में वेदों में, पुराणों में कहाँ पर बताया गया है, क्योंकि खुदाई करके तो जो साक्ष्य मिल रहे हैं वो तो ठीक है, परंतु क्या कहीं पर ऐसा भी उल्लेख किया गया है कि श्री राम जन्मभूमि यहाँ यहाँ पर स्थित थी? तो फिर वहाँ पर उपस्थित थे श्री rambhadracharya ji. उन्होंने कहा, महोदय मैं बता सकता हूँ। और फिर उन्होंने करीब 100 पन्नों का, 100 पृष्ठों का वक्तव्य दिया, जिसमें उन्होंने वाल्मीकि रामायण, रामचरितमानस, अथर्ववेद और यहाँ तक कि स्कंद पुराण आदि कई सारे शास्त्रों से निकाल करके जो तथ्य रखे, उसे देख करके, उसे सुन करके जज भी अवाक रह गए। 100 पन्नों का इनका बयान। ये उस कोर्ट केस का ऐसा पॉइंट था जहां पर सभी को इस बात पर विश्वास हो गया था कि अब जब भी कभी इसका निवारण होगा, कोर्ट के द्वारा इस विवाद का निर्णय दिया जाएगा, तो फिर वो किसके पक्ष में होगा। श्री rambhadracharya ji 2 महीने की आयु से दिव्य चक्षु हो गए थे, अर्थात उनकी जो नेत्र थे उनकी शक्ति चली गई थी, परंतु फिर भी इन्हीं की वाणी में इन्हें 2 लाख पन्ने, 2 लाख पृष्ठ कंठस्थ हैं। इनसे कभी किसी ने पूछा कि क्या आपको यक्षिणी सिद्ध है? वो इसलिए क्योंकि जब ये कथाएं करते थे तो ये इस प्रकार से अपनी उंगली को अब दूसरे हाथ पर बजाते थे। तो किसी ने पूछा कि क्या आपको यक्षिणी सिद्ध है? तो इन्होंने कहा, चलिए अब से मैं नहीं करूंगा ऐसा, मुझे कोई यक्षिणी सिद्ध नहीं है, मुझ पर स्वयं जानकी जी की सीधी कृपा है।
जगतगुरु श्री rambhadracharya ji ने हनुमान चालीसा में कुछ चार अशुद्धियां बताई हैं। मैं आप सभी से विनती करता हूं कि आप इसको नोट कर लीजिए और फिर जब आप हनुमान चालीसा इसके बाद पढ़ेंगे तो इन अशुद्धियों को हटा करके जो शुद्ध है उस हनुमान चालीसा को आप पढ़ेंगे तो आपको अवश्य ही बहुत अधिक लाभ होगा। पहली अशुद्धि यह है, छठे दोहे में आता है शंकर सुवन केसरी नंदन, परंतु श्री rambhadracharya ji के अनुसार इसका जो शुद्ध रूप है वो है शंकर स्वयं केसरी नंदन। ये पहली अशुद्धि। फिर दूसरी अशुद्धि है सत्ताईसवीं चौपाई में, जहां पर आता है सब पर राम तपस्वी राजा। श्री rambhadracharya ji कहते हैं कि तपस्वी राजा नहीं हो सकता है, और इसी कारण तुलसी बाबा ने लिखा था सब पर राम राय सिर ताजा। तीसरी अशुद्धि आती है बत्तीसवीं चौपाई में, जहां पर आता है राम रसायन तुम्हारे पासा सदा रहो रघुपति के दासा, परंतु जगत गुरु जी के अनुसार इसका जो शुद्ध रूप है वो है राम रसायन तुम्हारे पासा सादर हो रघुपति के दासा। और फिर अंतिम अशुद्धि आती है, आता है जो यह शतबार पाठ कर कोई, परंतु जगतगुरु श्री rambhadracharya ji के अनुसार इसका शुद्ध रूप है यह सतबार पाठ कर जोई। इन अशुद्धियों को यदि आप शुद्ध कर लेंगे तो निश्चित रूप से आपको हनुमान चालीसा की जो विशेष कृपा है, वो जो उसका फल है, वो और कहीं अधिक प्राप्त होगा। अब इस बारे में छोटा सा प्रसंग ये भी आता है कि एक बार एक व्यक्ति तुलसी बाबा यानी तुलसीदास जी के पास पहुंचे और उनसे पूछा कि बाबा आप कृपया करके मुझे बताइए कि जो वेदों के मंत्र हैं वो तो शुद्ध संस्कृत में हैं, उनके उच्चारण में कई बार गलती हो जाती है, तो फिर कुछ कुछ लोगों ने कहा है कि आपको गलत नहीं बोलना चाहिए, तो फिर क्या मैं इन मंत्रों का उच्चारण बंद कर दूं? तब तुलसी बाबा ने कहा कि भाई सरल सी बात है, तुम जब खेतों में बीज बोते हो तो क्या ये देखते हो कि वो सीधा पड़ा है कि उल्टा पड़ा है कि खड़ा हुआ है कि सो गया है? तुम बस बो देते हो और फिर उसका फल स्वयं ही समय के अनुसार मिल जाता है। वैसा ही कुछ मंत्रों के साथ भी है, वो स्तोत्र हो, वो चालीसा हो, निरंतर उसका जाप करते रहो, शुद्ध हो या फिर अशुद्ध हो, परंतु यदि उस अशुद्धि को शुद्ध करने का अवसर प्राप्त हो और वो आप सरलता के साथ में कर सकते हो तो फिर जो उसका फल होगा वो निश्चित रूप से कहीं अधिक होगा। दोस्तों आशा करता हूं कि ये जो छोटा सा वीडियो मैंने बनाया है ये आपके जीवन के अंदर बहुत बड़ा बदलाव लेकर के आएगा। hanumanji की विशेष कृपा आप सभी को प्राप्त होगी।
और इसी के साथ मैं अब आपसे जाने की अनुमति लेता हूं, परंतु एक विनम्र मैं अनुरोध आपसे करना चाहूँगा कि जो कमेंट सेक्शन पर मैसेज पिंड है उसको जाकर के देखिए। उसमें जो पेटीएम, जीपे इत्यादि बताए गए हैं, वहाँ पर जाकर के अपनी ओर से जितना हो सके श्री सहयोग आप हमें प्रदान करें, ताकि हमें प्रोत्साहन मिलता रहे आपके लिए निरंतर नए नए वीडियोस बनाते रहने का। मैं सिद्धार्थ अब आप सभी से जाने की अनुमति लेता हूँ। जय सिया राम।